इंग समाद लामी इंग धम लिपी इंग धम लिपी इस लाइन को अच्छे तरह से याद कर लिए इंग का मतलब होता है यह है इंग यानि यह है धम लिपी धम की लिपी है ये बात मैं नहीं बोल रहा हूं ये बात पत्थर बोल रहे हैं ये बात समराट असोक बोल रहे हैं समरक पिये दस्सी चक्कवती असोक बोल रहे हैं महा भारत की निर्माता जिनोंने महा भारत बनाया महा भारत मतलब पाली में कहते हैं महा का मतलब बड़ा भारत माने जो आज के समय में चोटा भारत है, उससे बढ़ा, जिसको संसकारित भासा में बरहत बोलते हैं इसको बरहत सब्दो को भूल जाए। अगर आप पुर्ण ए सोक के भारत की बात करेंगे तो वो महा भारत है तो महा भारत के रचियता समरट का मतलब है जो समता के तटमाने राष्ट को चलाते हैं ये दस्ती मतलब जो सबके दर्सन जो देते हैं सबको प्रिये हैं चक्रवती मतलब जिन्होंने धम चक को गुमाया धम चक को गुमाने वाले बढ़ाने वाले असोख, असोख ऐसे महान रड़ा जा हैं उन्होंने पत्थरों की किताब बनवाई उन किताबों पे जिस लिपी का इस्तमाल किया लिपी किसको कहते हैं जिसमें कोई बात लिखी जाती है उसको लिपी कहते हैं आज की डेट में आपके मोबाइल के अंदर जो इमोजिन आते हैं इमोजिन जो नए ने तरह के चेहरे बने हुए आते हैं कभी हाथ ऐसे आता है, कभी दो अंगली आती हैं कभी हाथ आता है, कभी एक अंगली, कभी हाथ ऐसे आता है इमोजिन है जिसमें चेहरा आता है कोई मुस्काता हुआ कोई आंक दिखाता हुआ कोई आंक खमारता हुआ कोई चस्मा लगाता हुआ उनको इमोजिन बोलते है तो ये जो अक्छर के चिन होते हैं उसको लिपी बोलते है वो जो लिपी है वो अपने आप कह रही है मैं धम लिपी हूँ एहं धम लिपी यानि यंग धम लिपी यह है जो पड़ रहे हैं धम लिपी है और ये पियदसी असोक ने यहां खुदवाई है ये बिल्कुल इस पश लिखा हुआ है जैसा आप यहां फोटो में देख रहे है चुकि अब धम लिपी की ये जो किताब आप देख रहे हैं ऐसी किताब आने लगी है ये किताब के अवारे मैंने पहले बताया था आप धम लिपी वाला जो वीडियो है वो देख सकते हैं इसमें जो मोतिलाल आलम चंद जी है उन्होंने एक किताब लिखी है उसमें मैंने फोन नमबर दिये है इसके अलावा जो डॉक्टर राइंदर परसाज सिंग है पटना वाले जो जाने माने भासाकार है वो कहते हैं उनका एक वीडियो का यहां में अटेच कर रहा हूँ नीचे लिंक में आपको मिलेगा इसके अलावा जो सागर में MBBS आनंद रखित भिकू हैं वो पढ़ाते हैं सारे भारत में धम लिपी के अब हजारों जानकार है इस किताब के माध्यम से दो दिन में आप अपनी आँखों से अपने दिमाग से पड़ सकते हैं यंग धम लिपी यह है यह मुझे इसलिए कहना पड़ रहा है क्योंकि धम लिपी सारी भासाओं का जन्नी है सारी लिपियों की जन्नी है यानि जितनी भासा हैं उनको जो लिखा जाता है पत्तियों पर मिले हैं या बाद में कहीं अगर कोई पत्ते वैसे हैं जो खराब हुजाते हैं पेड़ों के पत्ते टाइप के वहां कहीं मिले हैं या बाद में अगर कागज पर या टंकड में या सोने में चांदी में कहीं मिले हैं तो वो सारे के सारी लिपियां धम लिपी से जाती हैं और धमलिपी के नाम को कई और नामों से लोगों ने बदलने की कोशिस करी मगर कमाल की बात यह है कि जिन नामों को बदलने की कोशिस की धमलिपी से उन नामों का अस्तित्वी नहीं है उन नामों का उद्गम नहीं है इत्यासकार बड़े परिशान हैं कि धम लिपी को जो लोग अपनी भासा कहने के लिए मरे जा रहे हैं तुले जा रहे हैं और बार बार ये कह रहे हैं कि धम लिपी नहीं है ये इस नाम की लिपी है उस नाम का तो कहीं जिकर ही नहीं आता इतियास खार ये धूंटे धूंटे पागल हो गए कि इस नाम का सबसे पहले इस्तमाल कब हुआ है उदगम कब हुआ कहां से आया कैसे आया तरसल सारे शब्द जितने भी हैं या सद बोलें जितने भी सद हैं वो अपना इतियास रखते हैं कि वो पहली बार कहां बने कहां आये उनका क्या मतलब था अगर किसी सद का यानी अकھरों के जोड़का और कोई मतलब नहीं है तो वो सद्द बेकार होता है तो अगर कोई सद्द आया है तो उसकी हिस्ट्री होती है उसका उद्गम होता है उसका विकास होता है उसकी पूरी यात्रा होती है कि ये सद्द कैसे कैसे कहां तक आया इसका जनाना सद्द कौन सा है मरदाना कौन सा है यानि कि male कौन सा है और female कौन सा है तो जो सद्ध फरजी होते हैं जो fake होते हैं जो बीच बीच में बीच बीच में भासाओं पे कबजा करने के लिए घुचेडे जाते हैं उनके अंदर insert किये जाते हैं जबर जास्ति उसमें डाले जाते हैं और उनको ये कहा जाता है कि ये हमारा जो सद्ध है ये पुराना है प्राचीन है उसका इत्यास कारों को इत्यास तो मिलता नहीं और कमाल की बात ही है कि उसकी लाइनेज भी नहीं मिलती अब लाइनेज क्या होती है कोई सद है जैसे शब्द है वर्ड है तो उसका एक धातू सद होता है धातू का मतलब है बीच का एक सद होता है जिसमें पहले कुछ सब्द जोड़ेंगे बाद में कुछ जोडेंगे किरिया है, विसलेशन है यानि adjective है, या वर्ब है या noun है, या pronoun है या अगर वो fixed word है यानि इक प्रिफिक्स है, या सफिसिक्स है या आव्यव है तो सारे के सारे सब्दों की चैन मिलेगी और उसके साथ जो जुड़ेंगे सब्द जिनको उपसर्ग बोलते हैं या प्रसर्ग बोलते हैं या आगे पीछ लगने वाले प्रिफिक्स और सफिसिक्स उनकी एक लाइन मिलती है उससे पता चलता है कि ये सब्द का इस्तमाल कैसे हुआ ये घटा कैसे ये बड़ा कैसे और ये किस-किस से म कहते भी हैं कि ये बहार के सब्द ऐसे कैसे लिए गए हैं। चुकि हमारे यहां एक बड़ी लकिर की फकीरी है। हमारे जो विद्वान हैं वो नई बात कहने से और नई खोश कहने से बड़े ड़ते हैं। गिग्याते हैं, घबराते हैं। उनको रेफरेंस की अदत बहुत है, अपने पर भरोसा नहीं है। तो वो कहते हैं हाँ समझ में तो नहीं आ रहा मगर कोई रेफरेंस नहीं है। अरे रेफरेंस होता तो वो देता ना क्या आपको, अगर रेफरेंस होता तो मिलता ना क्या आपको, इसका reference नहीं है ये फर्जी सब्द है फर्जी वर्ड है गुसा हुआ है ये बाहर से आया हुआ है ये मनगनत है ये बनाया है अब ही तो reference नहीं मिला अगर reference इसका होता तो ये सद्द सद्द खुद ही बोलता और ये खुद ही कई ना कई से आता तो ये अपने आप खुद ही ब तो वो सद्ध फरजी है वो शब्द फरजी है और उसको जबर जस्ती इसनी लाया गया है कि कोई दूसर सब्द उसमें रिप्लेस हो जाए उसकी जगे ले ले उसकी जगे आ जाए ऐसे कुछ खास सब्द है आप समझ जाएंगे अगर जानेंगे तो देखेंगे तो धम लिपी पे कबजा करने की बात इसलिए हो रही है क्योंकि अगर धम लिपी पे कबजा हो जाता है तो असोकी जो धम लिपी है उससे पहले आप अपनी किसी और लिपी के बारे में कह सकते हैं ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि यहां तो पत्थरी बोलने हैं, आजकल सब्जे का पत्थरी बोलने हैं, कहीं जमीन से निकलने हैं, कहीं लगे हुए हैं, अब तो बच्चा बच्चा धमलेपी पढ़ने लगा हैं, लगब हजार से उपर बच्चे त्यार हो गए हैं, जो धमलेपी सीखिए, आप खुद पढ़िए, दरसल जो असो के पत्थर हैं, वो सारे नेट पे उपलब्ध है, आप जब धमलिपी पढ़ेंगे, वो भी नेट पे उपलब्ध है, वीडियो में भी उपलब्ध है, जो वीडियो बना रहे हैं मोतिलाल जी, वो वीडियो ले सकते हैं, मैं यहाँ अटेच कर रहा हूँ आपको, वीडियो नीचे आपको मिलेंगी, एक वीडियो मैं अटेच कर देता हूँ, दो दिन में आप धमलिपी सीख जाएंगे, आप खोदी कहेंगे यंग धमलिपी, यह है धम लिपी है, और इसको आप सब को बताईए, सब को सिखाईए, सब को इसके वारे भेजिए, क्योंकि देव नागरी जो लिपी है, वो इस से आई है और देव नागरी क्या है, देव माने वो लोग जो पांसिल का पन करते हैं और नाग से बना है नागरी यानि कि नाग लोग हैं भारत के नागवंसी लोग हैं उन्होंने लिपी बनाई है उन्ही के खांदान की लिपी है क्योंकि असोक भी नागवंसी रहे हैं और उन्ही नागवंसी तो धम लिपी का बाद में डेव नागरी लिपी भी होता चला गया दोनों ही एक दूसरे के परियावाची हैं सिनोनी में दोनों फिट बैट थे हैं दोनों ही एक लाइन में आते हैं धन्यवाद नमस्कार दोस्तो आज हम आपको धम लिपी की बढ़ माला से परिचे करवाएंगे धम लिपी समराट असोग के सासनकाल में इजाद की गई लिपी है समराण असोग के पूर्व भासाय तो थी लेकिन लेखन सरी विच्षित नहीं हुई थी लेखन का खुकता प्रमाण हमें समराण असोग के काल से ही समराण असोग के सासन काल से ही हमको देखने को मिलता है समराट असोक के सासनकाल में हमें धेरो अभीलेक भारत वर्ष में प्राप्थ हुए है भारत वर्ष में समस्त अभीलेक समराट असोक ने धम लिपी में लिखवा है धम लिपी ही भारत की सबसे प्राचीन पठनी लिपी है और धम लिपी ही भारतिये मूल की समस्त बासाओं की लिपियों की जननी भी है बरतमान बासाओं की लिपियां तमाम लिपियां इसी लिपि से निकली हैं इसी धम लिपि से निकली है इसलिए मैं इस लिपी को मदर स्क्रिप्ट कहता हूँ, मा कहता हूँ, भारती लिपियों की मा है, जननी है आईए दोस्तों हम इस लिपी को पढ़ते हैं धम्न लिपी बढ़ माला आ, आ, ई, ई, उ, उ, ए, आई, ओ, आउ, अं, का, खा, गा, घा, इंगा चा, छा, जा, जा, या, ता, ठा, डा, धा, र, ता, था, दा, धा, न, पा, फा, बा, भा, मा, या, रा, ला, वा, सा, हा, रा धंबलिपी में समराटसों के अभीलेकों में केबल सरोते वाला साथ अधिकांस का प्रयोग किया गया है सीटी वाला साथ और शटकॉल वाल इशाय का प्रयोग ना के बरावर मिलता है अधिकांस का प्रयोग होता था इसलिए यह स्वारो की संख्या आई और रव को मुलागार दस हो जाती है अंग प्राकर्तिक या पाली में इसे बेंजन में गिना जाता है जबकि हिंदी या भारोपी वासा परिवाए में इसको अनुसवर में गिना जाता है इसलिए अनुसवर को भी मिलाकर यहाँ पर ग्यारा स्वार और एक निखिता मिलाकर ग्यारा अक्छर होती है इसलिए ग्यारा खड़ी इस धमलिपी में हमने बनाई है ग्यारा खड़ी या मात्रा किस प्रकार लगाई जाएंगी मैंने यहाँ पर ग्यारा सर्किल बनाए हुए सर्किल को आप एक लेटर से पैचान सकते हैं इसे आप ठा बान सकते हैं इसको सिर्फ हम मात्रा लगाने का तरीका पिस प्रकार है वह हम जानेंगे देखिए दोस्तों का नीचे का है पहले मात्रा पढ़ते हैं इस प्रकारी मात्रा हमें उपर लगाई है उ और बढ़ाओ के मात्रा नीचे है अक्षर के और सेस मात्रा अक्षर के उपर लगाई जाती है इस प्रकार हम अब एक बेंजल लेंगे बेंजल में मात्रा इस प्रकार लगाई जाएंगी देखिए दोस्तों का में उपर मात्रा लगाई गई है की की में उपर एक छोटी मात्रा बड़ी की में बड़ी की की मात्रा का छोटाओ की मात्रा कू का बड़ाओ की मात्रा कू का एकी मात्रा के का आई की मात्रा कै इस प्रकार आप ग्यारा खड़ी में मात्रा किस प्रकार लगाई जाएंगी आप यहाँ पर गिये गए इस छोटे से चाड़ से आसानी से सीख सकते हैं धंब लिपी के लिए सीखने के लिए इतनी सामक्री परयाप्त है इस प्रकार का की जगे आप दूसरा पेंजर भी लिख सकते हैं मात्रा चड़ाने का तरीका यही रहेगा केवल जो सम्रटसों की अभीले को मैं हमें एक चीज़ और देखने को मिलती है जो अक्षर नीचे गोलाए लिए खत्म होते हैं गोलाए लिए हुए हैं जैसे था है था है टा भी है इस प्रकार और भी अक्षर है बाद नीचे गोलाए लिए खत्म हो रहा है न लगागाए, एक सीधा नीचे डंडी भी खीच सकते हैं, जो लुकी मात्रा या लंडी खीची तो बड़ों की मात्रा को प्रदसेत करता है। आप एलनुमा भी मात्रा लगा सकते हैं जनली सम्राट असोप्य अभीलेखों में इस प्रकार मात्रा लगाई गई है इसलिए मैंने आपको प्रकार बताया है दोस्तों इसको आप बड़े आराम से सीख सकते हैं बहुती सहज बहुती सराल और बहुती बैग्यानिक लिपी है सीखने के लिए आप इसको बारे बाते ॅप्रेटस करें इसको प्रैटस करने को प्रैटस कब्सकी कर्फियर करकिश करते समय स्साहर 살아 areitel तरीका मात्रा चुड़ाने का तरीका बुद्ध थम्सर नंग रच्छा में थम्मंशर नंग रच्छा में थम्मंशर नंग बुद्ध थम्मंशर नंग रच्छा में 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 थम्मंशर नंग पूदं सेनं दच्छामी नम्मं सेनं दच्छामी संगं सेनं दच्छामी पाना ती पाता विर्मनी जिख्खा पधंग स्माद गुदं शर्णं गच्छामी पूदं शर्णं गच्छामी संगं शर्णं गच्छामी पूदं शर्णं गच्छामी संगं शर्णं गच्छामी पूदं शर्णं गच्छामी संगं शर्णं गच्छामी शर्णं